नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सबका इस YouTube channel पर। इस वीडियो में हम लोग महत्वपूर्ण सूचकांकों और अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्ट में भारत के स्थान को देखेंगे। और ये जितने भी सूचकांक और अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्ट हैं, ये सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। तो चलिए देखते हैं कि वो महत्वपूर्ण सूचकांक कौन-कौन से हैं और उनमें भारत का स्थान कौन सा है। तो आइए देखते हैं विभिन्न सूचकांकों और अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्ट में भारत का स्थान कौन सा है। तो इसमें जो हमारा पहला महत्वपूर्ण सूचकांक या इंडेक्स है वो है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2019, यानी मानव विकास सूचकांक 2019। इसमें जो भारत को स्थान प्राप्त हुआ है वो है 129 यानी एक सौ उनतीसवां। जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2019 है, इसमें जो India का रैंक है वो एक सौ उनतीसवां है। इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे। और इसी क्रम में जो हमारा अगला महत्वपूर्ण इंडेक्स या सूचकांक है वो है ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2019, यानी वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2019। इसमें जो भारत को स्थान प्राप्त हुआ है वो है 76, यानी वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में भारत का जो स्थान है वो है 76। इसको आप लोग याद रखेंगे। और इसी क्रम में जो हमारा अगला महत्वपूर्ण सूचकांक या इंडेक्स है वो है ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस 2020, यानी उद्योग सहजता सूचकांक 2020। इसमें जो भारत का रैंक है वो है 63, यानी उद्योग सहजता सूचकांक में भारत को तिरसठवां स्थान प्राप्त हुआ है। और इसी क्रम में जो हमारा अगला महत्वपूर्ण सूचकांक या इंडेक्स है वो है ग्लोबल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स 2020, यानी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020। इसमें जो भारत का स्थान है वो है 40, यानी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत को 40वां स्थान प्राप्त हुआ है। और इसी तरह से हमारा जो अगला महत्वपूर्ण इंडेक्स है वो है ग्लोबल पीस इंडेक्स 2019, यानी वैश्विक शांति सूचकांक 2019। इसमें जो भारत को स्थान प्राप्त हुआ है वो है 141, यानी ग्लोबल पीस इंडेक्स 2019 में जो India का रैंक है वो 141 है। इसी क्रम में जो हमारा अगला महत्वपूर्ण सूचकांक है वो है ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2019, यानी वैश्विक भूख सूचकांक 2019। इसमें जो India का रैंक है वो 102 है। इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे। और इसी तरीके से जो हमारा अगला महत्वपूर्ण सूचकांक या इंडेक्स है वो है वैश्विक जलवायु संकट सूचकांक या ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2020। इसमें जो India को रैंक है वह है 5, इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे कि वैश्विक जलवायु संकट सूचकांक में जो भारत का स्थान है वो पाँचवां है। इसी क्रम में जो हमारा अगला महत्वपूर्ण इंडेक्स है वो है ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स 2020, यानी वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक 2020 में जो भारत का स्थान है वो तीसरा है। इसी क्रम में जो हमारा अगला महत्वपूर्ण सूचकांक है वो है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2019, यानी वैश्विक नवीनता सूचकांक 2019। इसमें जो India का रैंक है वो 52 है। इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2019 में जो भारत का रैंक है वो 52 यानी बावनवां है। इसी क्रम में जो हमारा अगला महत्वपूर्ण इंडेक्स या सूचकांक है वो है ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2019, यानी वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2019। इसमें जो भारत का रैंक है वो 68 है। इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे। और इसी तरीके से जो हमारा अगला महत्वपूर्ण सूचकांक है वो है ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2019, यानी वैश्विक लिवेबिलिटी सूचकांक 2019। इसमें जो India का रैंक है वो 118 है, यानी वैश्विक लिवेबिलिटी सूचकांक में भारत को 118वां रैंक प्राप्त हुआ है। इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे। और इसी क्रम में जो हमारा अगला महत्वपूर्ण सूचकांक या इंडेक्स है वो है ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स 2020, यानी वैश्विक सामाजिक सूचकांक 2020। इसमें जो India का रैंक है वो 76 है। इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे। इसी क्रम में जो हमारा अगला महत्वपूर्ण सूचकांक है वो है ग्लोबल डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020, यानी वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक 2020। इसमें जो भारत का स्थान है वो 51 है, यानी ग्लोबल डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 में जो भारत को स्थान प्राप्त हुआ है वो है इक्यावनवां। इसी क्रम में जो हमारा अगला महत्वपूर्ण इंडेक्स है वो है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2020। इसमें जो India का रैंक है वो 112वां है। ये जो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट है इसका उद्देश्य होता है स्वास्थ्य, शिक्षा, अर्थव्यवस्था और राजनीति में महिलाओं और पुरुषों के बीच सापेक्ष अंतराल पर प्रगति को ट्रैक करना। यानी जो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट है ये महिलाओं और पुरुषों के बीच सापेक्ष अंतराल पर प्रगति को ट्रैक करता है और इसमें जो India का रैंक है वो है 112वां। इसी क्रम में जो हमारा अगला महत्वपूर्ण इंडेक्स है वो है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2020। इसमें जो India का रैंक है वो है 86।
अब ये जो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स होता है ये दुनिया के सभी पासपोर्टों की एक क्रमबद्ध रैंकिंग करता है और यह बताता है कि किसी एक विशेष देश का पासपोर्ट धारक कितने देशों में बिना पूर्व वीज़ा के यात्रा कर सकता है। और इसमें जो भारत का मोबिलिटी स्कोर यानी गतिशीलता अंक है वो अंठावन है। इसका मतलब ये हुआ कि भारत के लोग अंठावन देशों में बिना किसी पूर्व वीज़ा के यात्रा कर सकते हैं। इसमें जो भारत का जो गतिशीलता अंक है वो है अंठावन, इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे। यानी भारत के लोग अंठावन देशों में बिना किसी वीज़ा के यात्रा कर सकते हैं। तो ये रहे हमारे कुछ महत्वपूर्ण इंडेक्स और इस वीडियो में यहीं तक। अगले वीडियो में ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण जीके के प्रश्नों के साथ फिर मिलेंगे। धन्यवाद।